Hello friends, this is divya shukla and welcome to target with ankita. Friends, आज के इस वीडियो में हम ज्योग्राफी का लेसन प्लान बनाना सीखेंगे, जिसका प्रकरण होगा भारत की प्रमुख फसलें। फ्रेंड्स, इसके पहले हमने और भी टॉपिक पर वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड कर रखा है। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, आप वहां से जाकर उन वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिना किसी देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पाठ्य योजना का निर्माण करते समय सबसे पहले आपको पाठ्य योजना संख्या लिखना होगा, उसके बाद में छात्राध्यापिका का नाम लिखना होगा, उसके बाद संस्थान का नाम लिखना होगा और उसके बाद में विद्यालय का नाम लिखना होगा। यहाँ पर उस विद्यालय का नाम लिखा जाएगा जिस विद्यालय में आप टीचिंग के लिए जाएंगे। इसके बाद में आपको छः कॉलम बनाने होंगे। पहला दिनांक, दूसरा कक्षा, तीसरा विषय, चौथा उपविषय, पांचवा कलांश, छठवां अवधि। दिनांक में डेट डालना होगा, कक्षा में क्लास लिखना है, विषय सामाजिक विज्ञान, उपविषय में भूगोल, कलांश में सेकंड, अवधि थर्टी सिक्स मिनट। इसके बाद में आपको हेडिंग डालना होगा प्रकरण और इसमें लिखना होगा भारत की प्रमुख फसलें। इसके बाद में आपको हेडिंग डालना होगा सामान्य उद्देश्य और इसमें नंबर एक लिखना है छात्रों का मानसिक एवं बौद्धिक विकास करना। नंबर दो, छात्रों को भौगोलिक तथ्यों से परिचित कराना। नंबर तीन, छात्रों में सामाजिक गुणों का विकास करना। नंबर चार, छात्रों में सत्य एवं असत्य का निर्णय करने की योग्यता का विकास करना। नंबर पाँच, छात्रों में चिंतन करने, तर्क करने की योग्यता का विकास करना। नंबर छः, छात्रों को प्राकृतिक वातावरण एवं मानव जीवन से संबंध स्थापित करने में सहायता करना। नंबर सात, छात्रों में भूगोल के प्रति रुचि उत्पन्न करना। नंबर आठ, छात्रों को भावी विश्व नागरिकता का प्रशिक्षण देना। इसके बाद में आपको हेडिंग डालना होगा विशिष्ट उद्देश्य और इसमें पहली हेडिंग है ज्ञानात्मक उद्देश्य। इसमें लिखेंगे विद्यार्थी भारत की प्रमुख फसल के बारे में प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। नंबर दो, विद्यार्थी भारत की प्रमुख फसल को प्रत्याभिज्ञान कर सकेंगे। इसके बाद दूसरी हेडिंग डालनी होगी बोधात्मक उद्देश्य। इसमें नंबर एक लिखेंगे विद्यार्थी भारत की प्रमुख फसल की व्याख्या कर सकेंगे। नंबर दो, विद्यार्थी भारत की प्रमुख फसल को समझ सकेंगे। इसके बाद तीसरी हेडिंग डालेंगे क्रियात्मक उद्देश्य। इसमें नंबर एक लिखेंगे विद्यार्थी भारत की प्रमुख फसल से संबंधित ज्ञान का प्रयोग उचित कर सकेंगे। इसके बाद में हेडिंग डालना है सहायक सामग्री। इसमें लिखेंगे लपेट श्यामपट्ट, संकेतक आदि। नंबर दो हेडिंग डालना है शिक्षण विधि। इसमें लिखेंगे प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्यान विधि। इसके बाद तीसरी हेडिंग डालेंगे पूर्व ज्ञान और इसमें लिखेंगे छात्र फसलों के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। इसके बाद में हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना प्रश्न और इसमें कुल तीन कॉलम बनाएंगे। पहला क्रम संख्या, दूसरा छात्राध्यापिका कथन, तीसरा छात्र कथन। नंबर एक लिखेंगे सूर्य से हमें क्या प्राप्त होती है। छात्र कथन में लिखेंगे ऊर्जा। नंबर दो लिखेंगे ऊर्जा प्राप्ति के लिए क्या करते हैं। छात्र कथन में लिखेंगे भोजन करते हैं। नंबर तीन लिखेंगे हम भोजन में क्या क्या खाते हैं। छात्र कथन में लिखेंगे गेहूं, चावल, बाजरा आदि। नंबर चार लिखेंगे गेहूं, चावल आदि को किसान किस रूप में बोता है। छात्र कथन में लिखेंगे फसल के रूप में। नंबर पाँच लिखेंगे भारत की फसलों के बारे में आप क्या जानते हैं। छात्र कथन में लिखेंगे संभावित उत्तर। इसके बाद में उद्देश्य कथन हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे छात्रों आज हम लोग भारत की प्रमुख फसलों के बारे में अध्ययन करेंगे। इसके बाद में प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालेंगे और इसमें कुल पांच कॉलम बनाएंगे। पहला शिक्षण बिंदु, दूसरा छात्राध्यापिका कथन, तीसरा छात्र कथन, चौथा शिक्षण विधि, पांचवा श्यामपट्ट कार्य। शिक्षण बिंदु में लिखेंगे खरीफ की फसल और छात्राध्यापिका कथन में स्पष्टीकरण हेडिंग डालकर इसमें लिखेंगे यह ग्रीष्म काल की फसल है जो वर्षा के आरंभ में अप्रैल से जून तक बोई जाती है। वर्षा समाप्ति पर इसे अक्टूबर में काट लिया जाता है। यह फसल पूर्णतः वर्षा पर निर्भर है। वर्षा की कमी पर सिंचाई की आवश्यकता होती है। खरीफ में उगाई जाने वाली फसलें चावल, ज्वार, बाजरा, उड़द, मूंग, तिल, मूंगफली, गन्ना, कपास व जूट इत्यादि हैं। छात्र कथन में लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। शिक्षण विधि में लिखेंगे व्याख्यान विधि और श्यामपट्ट कार्य में यहाँ फसल लिखेंगे और इसमें तीन तरफ लिखेंगे, एक तरफ लिखेंगे खरीफ की फसल, दूसरी तरफ लिखेंगे रबी की फसल और तीसरी लिखेंगे जायद की फसल। इसके बाद में शिक्षण बिंदु में हेडिंग डालेंगे बोध प्रश्न। इसमें नंबर एक लिखेंगे खरीफ की फसलें कौन सी काल में बोई जाती हैं। छात्र कथन लिखेंगे ग्रीष्म काल में, शिक्षण विधि में प्रश्नोत्तर विधि। नंबर दो खरीफ की प्रमुख फसलें कौन कौन सी हैं। छात्र कथन में लिखेंगे मक्का, धान, उड़द आदि। इसके बाद में शिक्षण बिंदु में हेडिंग डालेंगे विकासात्मक प्रश्न। इसमें नंबर एक लिखेंगे रबी की फसल के बारे में आप क्या जानते हैं। छात्र कथन में लिखेंगे संभावित उत्तर। इसके बाद में शिक्षण बिंदु में लिखेंगे रबी की फसल और छात्राध्यापिका कथन में स्पष्टीकरण हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे यह फसल शीतकाल के आरंभ में अक्टूबर से दिसंबर तक बोई जाती है। ग्रीष्मकाल आरंभ होने के पहले इसे काट लिया जाता है। इस फसल में जल की आवश्यकता कम होती है। इनमें मुख्य फसलें गेहूं, जौ, आलू, चना, सरसों, मटर, अरबी, चुकंदर आदि हैं। छात्र कथन में लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। शिक्षण विधि में लिखेंगे व्याख्यान विधि और श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे रबी की फसल को शीतकाल के आरंभ में अक्टूबर से दिसंबर में बोई जाती है।
इसके बाद में शिक्षण बिंदु में हेडिंग डालेंगे बोध प्रश्न नंबर एक, रबी की फसलें किस काल में बोई जाती हैं? छात्र कथन में लिखेंगे शीतकाल में। नंबर दो, रबी की प्रमुख फसलें कौन कौन सी हैं? छात्र कथन में लिखेंगे जौ, आलू, चना, मटर। शिक्षण विधि में लिखेंगे प्रश्नोत्तर विधि। इसके बाद में विकासात्मक प्रश्न हेडिंग डालेंगे शिक्षण बिंदु में और नंबर एक लिखेंगे जायद फसल के बारे में आप क्या जानते हैं? छात्र कथन में लिखेंगे संभावित उत्तर। इसके बाद में छात्राध्यापिका कथन में ही स्पष्टीकरण हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे जायद की फसलों को ग्रीष्मकाल के आरंभ में बोई जाती है तथा मई जून तक काटी जाती है। इसकी प्रमुख फसलें सब्जियां हैं जैसे तरबूज, खरबूज, ककड़ी, तरोई आदि हैं। इस प्रकार की फसलें भारत में लगभग सभी राज्य में उत्पादित की जाती हैं। इसके बाद में सैपट कार्य में लिखेंगे जायद की फसलें ग्रीष्म ऋतु के प्रारंभ में बोई जाती हैं जैसे तरबूज, ककड़ी आदि। इसके बाद में शिक्षण बिंदु में हेडिंग डालेंगे बोध प्रश्न और इसमें नंबर एक लिखेंगे तरबूज कौन सी फसल है। नंबर दो, रबी फसलों के नाम बताओ। इसके बाद में हेडिंग डालेंगे मूल्यांकन प्रश्न और इसमें नंबर एक लिखेंगे शीत ऋतु में कौन सी फसल बोई जाती है और नंबर दो लिखेंगे धान कौन सी फसल है। इसके बाद हेडिंग डालेंगे गृह कार्य और इसमें लिखेंगे रबी एवं जायद फसलों की दो विशेषताएं बताइए। इसके बाद में आलोचना हेडिंग डालकर छोड़ देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो इसका ऐसे ही स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं ताकि बाद में जब आप अपना लेसन प्लान बनाएं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो इसे लाइक कीजिएगा। इसके पहले की वीडियो को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, वहाँ से जाकर उन्हें जरूर देखिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सुझाव या सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल्कुल जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में।